जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी माह 2023 के पहले सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। एक फरवरी से सात फरवरी तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, कौन से दिन आपके ज़्यादा लाभदायक होने वाले हैं, कौन सा ग्रह आपके लिए ज़्यादा पावरफुल होने वाला है, सब कुछ जानेंगे इन सात दिनों के बारे में, होने वाले हर छोटे बड़े बदलाव के बारे में। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो एक फरवरी से सात फरवरी तक की हम बात कर रहे हैं और इस सात दिनों में जो सप्ताह की शुरुआत हो रही है वो एकादशी तिथि से हो रही है। जया एकादशी से इस सप्ताह की शुरुआत होगी और जो सात फरवरी का दिन होगा वो होगा कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि। अब चंद्रमा जो है वो वृषभ राशि से गोचर करते हुए सिंह राशि तक जाएंगे, यानी कि वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, इन चार भावों में चंद्रमा सक्रिय रहेंगे, जिसके अनुसार आपकी दिनचर्या में परिवर्तन देखने को मिलेंगे। इस सप्ताह के मध्य में पांच फरवरी के दिन ये माघ मास की पूर्णिमा तिथि होगी, जो बेहद खास दिन है, युगों की वजह से भी खास है और ये बेहद ही खास दिन होगा। इसके अलावा इन सात दिनों में कई तरह के योग बनेंगे। सात फरवरी को बुध का राशि परिवर्तन है, जो कि सप्ताह का अंतिम दिन है। उस दिन बुध मकर राशि में आएंगे तो बुधादित्य योग का निर्माण होगा। इसके अलावा सप्ताह के बीच में गज केसरी योग बनेगा और इसके अलावा अमृत सिद्धि योग बनेगा, सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा, साथ में लक्ष्मी योग भी रहेगा और इन योगों का प्रभाव आपको पूरे सप्ताह में देखने को मिलेगा। अब शनि जो है वो सप्ताह के पहले दिन से ही अस्त हो चुके हैं, क्योंकि तीस जनवरी को शनि अस्त हो चुके हैं, तो शनि अभी इस टाइम प्रभावहीन चल रहे हैं। तो चलिए अब विस्तार से जानते हैं कि एक फरवरी से सात फरवरी तक का समय आपके लिए कैसा होने वाला है। पहले सप्ताह के पहले दिन के बारे में अगर बात करें तो ये एकादशी तिथि है। ये जया एकादशी, बेहद उत्तम दिन, भगवान विष्णु की आराधना और साथ में माँ लक्ष्मी की आराधना करने के लिए बहुत ही अच्छे तरीके से आपके लिए इस नए महीने की शुरुआत हो रही है। तो इस दिन आप माँ लक्ष्मी की आराधना जरूर करें। आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव की आराधक हैं माँ लक्ष्मी, तो इसलिए आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा ये समय। साथ में अपने घर वालों के साथ बैठकर जितना संभव हो सके हर तरह की समस्या को सुलझाने का प्रयास करें। अगर कोई समस्या चल रही थी, बात बिगड़ने की बजाय आप उसको अगर अच्छे से हैंडल करेंगे तो अच्छा रहेगा। सही गलत का निर्णय करने में अगर आपको थोड़ी सी परेशानी हो रही है, असमर्थ महसूस कर रहे हैं, तो आप थोड़ा सा मदद ले सकते हैं अपने अपनों से, ताकि अच्छा रहे। अब अगर देखिए मैं बात करूं कार्य क्षेत्र की, तो मैं व्यापारियों की पहले बात करूं। व्यापारियों के लिए ये समय अच्छा है कुछ लोग उधारी के लिए आपके पास आ सकते हैं तो उन्हें नज़रअंदाज करना आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आप उधारी देते रहेंगे तो आपको धन का अभाव होना शुरू हो जाएगा और आप कई अच्छे अवसरों को उसकी वजह से खो पाएँगे, क्योंकि अच्छे अवसर आपके लिए इस सप्ताह में बेहद आने वाले हैं। इस सप्ताह में घर के बच्चे आपको अपनी उपलब्धियों से गर्व का अनुभव कराएँगे, जैसे आप कुछ भावुक नजर आ सकते हैं। ऐसे में अपनी भावनाओं को छुपाने की बजाय उन्हें सबके सामने व्यक्त करने का प्रयास करें। बच्चों की तारीफ करने से खुद को बिल्कुल ना रोकें। आपकी राशि के लिए कई लाभकारी ग्रहों की उपस्थिति इस सप्ताह के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ग्रहों का जो शुभ प्रभाव है वो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप कह सकते हैं लाभदायक समय है आपके लिए, चाहे कुछ भी हो। ये सप्ताह आपके लिए कई स्तरों पर अलग रहने वाला है। लंबे समय के बाद आप अपने पर्सनल प्रोफेशनल जीवन में बेहतरीन तरीके से संतुलन बनाकर चलेंगे, जिसका प्रभाव जो होगा वो आपके मन पर बड़ा पॉजिटिव रहेगा। मानसिक संतुष्टि मिलेगी और अगर व्यक्ति को मानसिक संतुष्टि मिल जाए तो क्या कहने। पारिवारिक जीवन सही रहेगा। माता पिता आपके बहुत सहायक रहेंगे। आप हर किसी के साथ प्रभावी ढंग से बातचीत कर पाएँगे। व्यवसायिक तौर पर काफ़ी सक्रिय रहेंगे। आप आज अपने अपनों को खुश और प्राउड फील करवा सकते हैं। कुछ बातचीत आपके लिए बहुत ज़रूरी होंगी, जिन्हें करके आपको अच्छा लगेगा। बिजनेस में बेहतरीन तरीके से हर चीज़ को मैनेज कर पाएँगे और आपके जो सीनियर्स हैं वो आपके काम की तारीफ भी करेंगे। कुछ नए अवसर मिलने का योग भी आपके लिए बना हुआ है। अपना अच्छा काम आपने जारी रखा है, ईमानदार हैं और उसी के ज़रिए आप आगे भी बढ़ पाए हैं। अगर आप बिजनेस करते हैं और कुछ छोटी कंपनियों के साथ मिलकर आप काम करना चाहते हैं तो एक अच्छा टाइम टेबल बनाएं, एक अच्छी प्रोफाइल बनाएं। अपनी बचत के बारे में लाभदायक तरीके से सोचने का एक अच्छा समय हो सकता है। अपने जीवन को स्टेबल बनाने के लिए कुछ अलग करने की भी आवश्यकता है। सप्ताह के मध्य में करियर कारोबार के लिए लंबी या छोटी दूरी की यात्रा का योग बना हुआ है। ये यात्रा आपके लिए सुखद रहेगी, भविष्य में लाभ प्रदान करने वाली होगी। यदि आप लंबे समय से भूमि के भवन, भूमि या भवन के क्रय विक्रय या फिर वाहन आदि खरीदने की योजना बना रहे थे तो सप्ताह का जो मध्य भाग है वो आपके लिए इन इच्छाओं को पूरा करने वाला हो सकता है। ये समय कामकाजी महिलाओं के लिए बहुत अधिक सफलता लेकर आया है। उनका मान सम्मान घर और बाहर दोनों जगह पर होगा। सिंगल लोगों के लिए आपकी लाइफ में किसी की एंट्री हो सकती है। सिंगल लोगों के लिए बहुत अच्छा है। वहीं पहले से जो प्रेम संबंध में है उनके लिए एक बहुत बेहतर ट्यूनिंग देखने को मिलेगी प्रेम संबंध के मामले में। खट्टी मीठी तकरार भी रहेगी, लेकिन बॉन्डिंग बहुत अच्छी होगी। वैवाहिक जीवन सुखमय बना रहेगा। स्थितियां जो है वो कहीं ना कहीं आपके फेवर में होती हुई दिखाई देंगी। सप्ताह के मध्य में ही पाँच फरवरी के दिन ये पूर्णिमा तिथि है, जो कि माघ मास की पूर्णिमा तिथि है। बहुत अच्छे योग बने हुए हैं इस दिन।
सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है और लक्ष्मी योग भी है। लक्ष्मी योग के कारण तुला राशि के लोगों को आमदनी में इजाफा होता हुआ दिखाई देगा। बिजनेस में, नौकरी में अच्छी खबर देखने को मिलेगी। आपका कहीं कोई सपना ऐसा जो यात्रा से जुड़ा हुआ था, वो आपका सपना पूरा हो सकता है। इस दौरान माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से धन लाभ के प्रबल योग पाँच फरवरी के दिन बनेंगे। इस डेट को आप जरूर नोट करके रखें क्योंकि ये दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत उत्तम है, आपका मान सम्मान को बढ़ाने वाला है, आपके प्रमोशन के योग भी बना रहा है। इस दिन सौभाग्य योग भी बना हुआ है जो आपको सौभाग्य दिलाएगा। आप एक कार्य जरूर करें कि थोड़ा बहुत दान पुण्य जरूर करें और साथ में माँ लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा अर्चना करें, क्योंकि माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके लिए इस सप्ताह में ऐसे धन लाभ का योग है जो मोटे तौर पर आपकी कई परेशानियों को दूर करने वाला हो सकता है। आज जो सप्ताह का अंतिम दिन है, सात फरवरी का दिन, उस दिन बुध का राशि परिवर्तन है। बुध उस दिन मकर राशि में आएंगे, सूर्य के साथ युति करेंगे और अगले सात दिनों के लिए गज के बुध ये बुधादित्य राजयोग बन जाएगा जो कि मकर राशि में होगा। तुला राशि के लोगों के लिए ये योग भी बड़ा अच्छा रहेगा और इस योग से आपको अच्छे प्रॉफिट भी देखने को मिलेंगे। तो कुल मिलाकर ये सप्ताह आपके अच्छा होने वाला है, प्राउड फील कराने वाला होने वाला है, धन लाभ कराने वाला रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।